हेलो एंड वेलकम, मेरा नाम है दिवांशु अलावत और आप देख रहे हैं life is awesome YouTube channel. आज मैं आपको एक नई यात्रा पे लेके जाने वाला हूँ मेरे साथ वैष्णो देवी यात्रा पे, जो कि Katra Jammu में है। तो चलिए शुरुआत, सफ़र की शुरुआत करते हैं। ये हम अभी फ़िलहाल स्लीपर बस में हैं और हमने दिल्ली से लाल किला मेट्रो स्टेशन से बस पकड़ी है। आ, मेरे चाचा जी की बस है, थैंक्स टू हिम। तो मैंने स्लीपर बस ली है दिल्ली से जम्मू के लिए, Katra के लिए। It took us around twelve hours, बारह घंटे का सफ़र है। मैं और मेरी वाइफ हम दोनों निकले हैं यात्रा के लिए और ये कुछ प्यारे भरे मोमेंट्स हैं। ये हम लोग बैठ के चिप्स खा रहे थे, थोड़ा हल्का फुल्का नाश्ता वाश्ता कर रहे थे। तो ये मैं वेव कर रहा हूँ, दैट्स माय ब्यूटीफुल वाइफ। और अच्छा सफ़र कटा, बढ़िया था, अच्छा लगा। और ये अभी हम जो है लखनपुर में उतरे हैं सुबह सात बजे। लखनपुर जो है जम्मू के बॉर्डर पे है। यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये कोविड की लाइन है। Covid in the sense Covid testing की लाइन है कि अगर आप यात्रा के लिए जाते हैं तो आपको कोविड टेस्ट का जो रैपिड एक्शन टेस्ट होता है वो करना अनिवार्य है, दैट्स कंपलसरी, वो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। ये अब हम होटल पे पहुँच चुके हैं Katra में। लखनपुर पड़ता है Katra से अंदाज़न डेढ़ सौ किलोमीटर्स। तो ये हमारा होटल है, ये भी हमारे चाचा जी ने करा दिया था। खैर इसकी मैंने पेमेंट कर दी थी। ये लिखा हुआ है, देखें आप, महामाई सेवा निवास, यात्री निवास। अंदर से रूम्स वर क्वाइट ओके। और खैर दो दिन के लिए हमें रुकना था तो हमारे लिए मेन यात्रा थी। ये देखें आप, यहाँ से यात्रा शुरू होती है। यात्रा के लिए मैं ये बता दूँ कि हम होटल से चले थे, वो उनका फ़िक्स प्राइस होता है कि आप ऑटो करते हैं तो वन सिक्सटी रुपीज़ लेते हैं वो मंदिर तक आने के और वापस जाने के टू हंड्रेड टेन रुपीज़, चाहे डे हो चाहे नाइट हो, ये सेम चार्ज रहता है। ये मंदिर की एंट्री है यहाँ पे। ये मैं बताना चाहूँगा, यहाँ पे सबसे पहले हमसे वो यात्रा पर्ची मांगते हैं जिसे आप ऑनलाइन बुक कर सकते हैं। फ़िलहाल की तारीख में ईज़िली आपको यात्रा पर्ची मिल जाती है। आप यहाँ से घर से भी बुक करके जा सकते हैं या फिर आप वहाँ पे जाके भी Katra में भी यात्रा पर्ची ले सकते हैं। तो हम लोग खैर घर से करके गए थे, हम लोग कोविड का टेस्ट भी घर से करके गए थे। साहिल भाई का बहुत बहुत शुक्रिया, उन्होंने थोड़ी हेल्प की थी हमारी सेंटर बताने के लिए कहाँ जाना था कोविड टेस्ट के लिए, तो उससे हमारा काफ़ी समय बच जाता है। ये अभी हमने जर्नी शुरुआत कर दी है। मैं बताना चाहूँगा इसमें जो मेन एंट्रेंस है, जो मेन जहाँ से हम मंदिर की चढ़ाई शुरू करते हैं, टोटल रहेगा आपका समथिंग ट्वेल्व किलोमीटर्स, बारह किलोमीटर्स नीचे से ऊपर तक, और वापस आते हुए भी बारह बारह यानी चौबीस किलोमीटर की चढ़ाई है आपकी। हमें अंदाज़न इसमें बारह घंटे लग गए थे और पैर गए थे बिल्कुल टूट, हड्डियों ने जवाब दे दिया था, हड्डियाँ रो रही थी हमारी। तो जब हम ऊपर जा रहे थे तब हम नीचे वालों को, जो बंदे नीचे आ रहे थे उन्हें देख के सोच रहे थे यार कमाल है, बड़े तो जोश में आ रहे हैं, थके नहीं। और जब मैं नीचे आ रहा था तब मुझे महसूस हो रहा था, जो ऊपर जा रहे थे उनको देख के मैं सोच रहा था भैया बहुत थक हो गए। ये मेरी बीवी है, हम बैठे हुए हैं, हम थोड़ा थोड़ा चल रहे थे एक डेढ़ किलोमीटर। एक्चुअली मैं ये बताना चाहूँगा जो बारह किलोमीटर्स है तो वो टोटल इंक्लाइंड नहीं है, उसमें काफ़ी एरियाज़ हैं जो कि नॉर्मल है, मतलब ज़्यादा एलिवेटेड नहीं है। बाकी कुछ एरियाज़ ऐसे भी हैं जो काफ़ी इंक्लाइंड है, वहाँ पे इंक्लिनेशन ज़्यादा है, तो उसमें क्या है चलने में ज़्यादा एनर्जीज बर्न होती है और काफ़ी परेशानियाँ आती हैं। तो ये साइड में रेलिंग्स है काफ़ी, जो जहाँ पे आप वॉक करते हैं जो पाथवे है काफ़ी एरिया में वो कवर्ड है, कई जगह नहीं है। तो हमने शुरुआत की थी शाम को छः बजे और हम हाँ, हमारा जो सफ़र था वो ख़त्म हुआ चार, साढ़े चार बजे के आसपास, दस, साढ़े दस बजे के आसपास। मौसम जो है बहुत अच्छा था। और खैर शाम के समय का ये फ़ायदा है, दिन में कैसा है, धूप बहुत हो जाती है तो धूप में बड़ी फिर दिक्कतें हो जाती हैं, वैसे ही पसीना, आदमी परेशान। ये कैंटीन शॉप्स हैं, यहाँ पे वैसे प्राइवेट शॉप्स भी हैं जो कि आपको हर चीज़ के लिए फाइव रुपीज़ एक्स्ट्रा चार्ज करती हैं, क्योंकि कैरिएज उनका ऊपर जाना, सामान ले जाना, ये छोटी मोटी डिटेल्स हैं, मैं बस ऐड कर रहा हूँ, आप किसी को फ़र्क पड़ता है किसी को नहीं पड़ता। इसके अलावा गवर्नमेंट शॉप्स भी है, वहाँ पे ऑन एम आर पी प्राइस पड़ता है, जैसे चाय आठ रुपये की थी, कॉफ़ी बारह रुपये की थी, और खाना वहाँ पे फोर्टी फोर्टी रुपीज़ में आपको कढ़ी कढ़ी चावल, राजमा चावल, ये सारे आइटम्स हैं, तो आप वहाँ से भी खा सकते हैं। अब वो आपकी इच्छा है, मेरा फ़र्ज़ बनता है आपके साथ डिटेल शेयर करना, वो मैं कर रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं मौसम कितना अच्छा है, कितना ऊपर से बढ़िया दिख रहा है। ये देखें आप, ये है ई बैटरी कार, जो बैटरी ऑपरेटेड कार है, ताकि पोल्यूशन पे कंट्रोल किया जा सके। मैं बताना चाहूँगा, आप नीचे से जब ऊपर तक आएंगे तो हाफ वे जो है अर्ध क्वेरी के पास, वहाँ तक आप जो है हॉर्स कर सकते हैं, घोड़े कर सकते हैं, जो कि आपको साढ़े तीन सौ रुपये लेंगे ये छः किलोमीटर के लिए। उसके बाद आप अर्ध क्वेरी से जब आप जाएंगे वैष्णो देवी माता मंदिर की तरफ, तो ये ई बैटरी कार्स हैं, बैटरी ऑपरेटेड, तो ये भी आपको साढ़े तीन सौ रुपये लेंगी और उस पाँच या छः किलोमीटर्स को कवर करने के लिए। अब अपनी अपनी श्रद्धा होती है कि यार हम लोग तो फर्स्ट टाइम गए हैं, तो हम लोग तो पूरा पैदल पैदल गए थे, तो हमारी मन्नत थी। खैर ये मेरी वाइफ है, एंजॉय कर रही है। हम दो लोग थे, हमने लूज़ कपड़े पहने हुए थे, फुटवेयर हमने बिल्कुल स्लीपर्स पहन रखी थी ताकि पूरी तरह से कंफर्ट हो, किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। सिर्फ हाथ में एक पानी की बोतल थी। और हाँ, पानी की बोतल से याद आया, हर थोड़े थोड़े, that's me waving hello to everyone, mask आप अपना लगा के चलें। खैर यहाँ मास्क का एज सच कोई कंपल्शन नहीं है, क्योंकि जो भी आते हैं बंदे सब टेस्ट पॉजिटिव, सॉरी टेस्ट करवा के आते हैं नेगेटिव, तो बट फिर भी आप पहनना चाहे पहन लीजिए, हमने पहन के रखा था। थोड़ा पहन के चलने में दिक्कत होती है, बट अब क्या करें, थोड़ी बहुत परेशानियाँ तो लेनी पड़ती है। तो ये हम पहुँच गए माता के मंदिर में। ये है लॉकर्स, मैं लॉकर का आपको साइज़ दिखा दूँ, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इनके ताला और चाबी आपको दे दी जाती है, आप यहाँ रखें सामान। वो मेरी वाइफ खड़ी है, हमने वहाँ सामान रखा है अपना। और ये मंदिर के दर्शन किए थे, अंदर कैमरा अलाउड नहीं है। तो मंदिर के दर्शन के बाद ये आपने जो बोर्ड देखा, bhairav mandir जो कि एक राक्षस थे, दो किलोमीटर दूर है ये, वैष्णो माता मंदिर से ऊपर है दो किलोमीटर। और मैं बताना चाहूँगा ये जो चढ़ाई है ये अच्छी खासी इंक्लाइंड है, यहाँ पे मतलब अच्छे अच्छों के पसीने निकल जाते हैं। तो आप जाना चाहें तो बहुत अच्छी बात है, ना जाना चाहें ये आपका डिसीजन होगा। तो काफ़ी अच्छा रहा हमारा जो है Vaishno devi mandir में भी। हाँ, एक चीज़ और मैं ऐड कर दूं कि मंदिर में ना, खैर मैंने शॉर्ट्स पहन रखी थी, तो वहाँ जो गार्ड थे वो मना कर रहे थे, फिर मैंने उनसे रिक्वेस्ट करी तो उन्होंने जाने दिया। हालांकि काफ़ी लोग शॉर्ट्स में थे, बट उसका लॉजिक मुझे समझ नहीं आया। मस्जिद में खैर अलाउ नहीं करते हैं शॉर्ट्स में, बट मंदिर में फ़र्स्ट टाइम मैंने ऐसा सुना। तो आप भी अगर शॉर्ट्स पहन के जाएँ तो आ, ना जाएँ तो बेटर रहेगा। ये भैरव माता का मंदिर, सॉरी भैरव जी का मंदिर है। तो इसमें कैसा था, ये छोटा सा था, ये फाइव मिनट्स में हो जाता है कवर। इसकी मान्यता ज़्यादा है तो आप यहाँ भी आ सकते हैं। तो हमने खैर दोनों कवर किए थे। और इसके बाद ये देखें आप, रात का समय हो गया।
पूरा रोशनी ख़त्म हो गई है। बाहर तो रेदर हॉरर लगता है, वो देखें चाँद, वो पेड़ देखें कैसा सा है। और कुछ समय बाद, कुछ क्षण बाद यहाँ पे लाइट चली गई थी तो और थोड़ा सा हॉरर टाइप हो गया था। बट यहाँ कंप्लीट सेफ़ है, क्योंकि मैं अपनी वाइफ के साथ था। जब आप फैमिली के साथ होते हैं, वाइफ के साथ होते हैं तो या बच्चों के साथ, तो थोड़ा सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू भी आपको कंसिडर करना पड़ता है। तो यहाँ पे सेफ्टी का कोई इशू नहीं है, इट्स टोटली सेफ़, तो आप आराम से आ सकते हैं। और ये हम आ गए हैं अभी अर्धकुंवारी पे पहुँच चुके हैं। और यहाँ पे कैसा है कि आपको बुकिंग करानी पड़ती है। अब हमें 120 नंबर मिला था ग्रुप का, सॉरी ग्रुप का नंबर चल रहा है 120, हमें 131 मिला था। तो हमें मतलब यहाँ ना काफ़ी सारा टाइम लग जाता है, यहाँ हमें 3-4 घंटे की वेटिंग थी। तो खैर हम ऑलरेडी टूट चुके थे, थक चुके थे, हार चुके थे। तो हमने सोचा कि चलें, Vaishno devi mandir हो गया, bhairav mandir हो गया, अब इस चीज़ को हम मे बी कभी और कवर करेंगे। तो हम यहाँ से निकल लिए, क्योंकि अभी ऑलरेडी हम 6-7 घंटे हो चुके थे और पाँच, चार पाँच घंटे यहाँ रुकना मतलब अपनी कमर तुड़ाने का काम था वो। तो हमने यहाँ पे दोबारा थोड़ा सा हल्का स्नैक्स वगैरह खाया हमने, और उसके बाद हम वापस अपना सफ़र नीचे की ओर चल पड़े। ये वो पर्ची है जो मैं कह रहा था 130 की, तो 131 की जो हमें मिला था, और उसको देख के फिर हम अपना चलते बने। एक बहुत ही खूबसूरत सफ़र रहा, बहुत अच्छा यादों से भरा हुआ सफ़र रहा। दिल्ली से जम्मू का बहुत अच्छा रास्ता है। जम्मू से Katra थोड़ा सा हाईवेज़ है, तो थोड़ा सा वो सॉरी थोड़ा सा क्या कहते हैं वो पहाड़ वाला रास्ता है, तो वो थोड़ा सा सर दर्द होता है, हेडेक सा होता है, वॉमिटिंग फील होता है, बट दैट्स ओके, वो सबका अपना अपना इंडिविजुअल होता है। तो मेरी जर्नी बहुत अच्छी रही। मैं जम्मू 2 बार गया था, बट कभी मैं मा, माता के मंदिर नहीं जा पाया। इस बार मेरी किस्मत थी या माता ने बुलाया था, जो भी कह लीजिए आप, मुझे बहुत अच्छा लगा। लाइफ में एक बार तो इंसान को जाना चाहिए यहाँ पे। और अगली मैं यही सोच रहा था, अभी निकल रहा हूँ मैं वापस बस में बैठ के अपना घर की ओर, मैं यही सोच रहा था अगली यात्रा देखते हैं, या तो शिरडी के मंदिर जाएंगे या फिर उज्जैन में भी काफ़ी खूबसूरत मंदिर है जहाँ की मान्यता बहुत ज़्यादा है, उस तरफ रुख मोड़ेंगे। शुक्रिया आपका, आपका समय देने के लिए।